हाँ जी, नमस्कार, राधे राधे, हर हर महादेव। मैं आपका Acharya Dev. आज इस वीडियो में बात करेंगे मीन लगन मीन राशि वालों के लिए जो शनिदेव की गोचरी स्थिति है वो साढ़े सात वर्ष कैसा असर देकर जाएगी। शनि की जो ढाई की चाल है, शतरंजी चाल, आपने चेस खेला है ना, तो शतरंज में जो घोड़े की ढाई की चाल होती है ना, बहुत खतरनाक होती है। कब क्या कैसे कर दे किसी को पता नहीं चलता। सहमात का जो गेम होता है ना, वो घोड़ा खेलता है। तो आपके बर्थ चार्ट में आपके राशि पे शनिदेव महाराज ढाई की चाल चल चुके हैं। तो मीन राशि, मीन राशि का मतलब पूर्व भाद्रपद, उत्तर भाद्रपद और रेवती। यदि आप इन तीन नक्षत्रों में आपका चंद्र महाराज चल रहे हैं तब आपकी मीन राशि बनेगी। इस राशि की स्टार्टिंग जो है गुरु के नक्षत्र से होती है और शनिदेव महाराज जो है, जो आपके ऊपर ढाई की चाल चलेंगे वो इसी नक्षत्र पे बैठ के चलेंगे, इसी नक्षत्र पे प्रभाव रहेगा, बैठ के नहीं चलेंगे, इसी नक्षत्र पे प्रभाव रहेगा। शनि महाराज अपनी जो चाल स्टार्ट कर रहे हैं वो मंगल के धनिष्ठा नक्षत्र से स्टार्ट कर रहे हैं, तो मंगल का प्रभाव शनि पर रहेगा। और मीन लगन, मी, सॉरी, मीन राशि में मंगल आपके द्वितीयेश और नवमेश होते हैं। अब जब शनि महाराज यहाँ पे स्टार्ट कर रहे हैं तो आपको ये ध्यान देना होगा कि शनि महाराज धनिष्ठा नक्षत्र में चल रहे हैं, तो धनिष्ठा का प्रभाव लेके शनि महाराज जाएंगे ही जाएंगे। देखिए, ध्यातव्य आपके लिए ये है कि शनि धनिष्ठा, शतभिषा, पूर्व भाद्रपद, उत्तर भाद्रपद, रेवती, अश्विनी, भरणी और कृतिका, नौ नक्षत्रों की रश्मियों को लेके चलेंगे और 27 चरण में इसका प्रभाव मिलेगा। तो आप देखें तो लगभग जो 90 महीने का समय है, कितने महीने का? 90 महीने का। इसको आप 27 भागों में बांट दें, 27 पार्ट में बांटेंगे और ये आएगा आपका लगभग तीन माह छः दिन के आसपास प्रभाव आएगा। तो आपके ऊपर शनि की जो ढाई की चाल है ये 27 प्रकार से आपके ऊपर आएगी, 27 प्रकार से आएगी, एक दो प्रकार से नहीं। इतना डिटेल में आपको कहीं और वीडियो मिलेगा नहीं। लोग तीन तरह के प्रभाव बताएंगे, मैं आपको 27 तरह के बता रहा हूँ कि प्रभाव पड़ेंगे। तो इसलिए यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करिए, तुरंत सब्सक्राइब करिए। और वीडियो आप देखेंगे तो आपको पसंद आएगा तो मित्रों तक शेयर जरूर करिएगा।
तो शनि की जो पहली दृष्टि आएगी वो पूर्व भाद्रपद नक्षत्र पे आएगी। पूर्व भाद्रपद नक्षत्र किसका है? गुरु का नक्षत्र है। और यहाँ जो नवांश अधिपति मिलते हैं वो चंद्रदेव मिलते हैं। तो चंद्र के नवांश अधिपति पे, चंद्र के नवांश पे मिलेगी, थोड़ा मानसिक तनाव तो बनेगा। चंद्रमा पे दृष्टि होगी और चंद्र के नवांश पे दृष्टि होगी। तो नवांश का मतलब कि पूर्व जन्म को जो संचित चीज़ें हैं वो मिलनी चाहिए, वो नहीं मिल पा रही हैं। नवांश का क्या तात्पर्य है? जो आपके बैंक बैलेंस में है वो आपको मिले, वो नवांश बताता है। तो यहाँ पे वो चीज़ें भी आपको नहीं मिल रही हैं जो पूर्व जन्म की हैं, तो मतलब बनते हुए काम बिगड़ रहे हैं। लोग आश्वासन तो देंगे कि हम आपका काम करेंगे, लेकिन लोग काम नहीं कर रहे हैं। तो पहली चीज़ तो ये आएगी। दूसरी चीज़, जैसे ये आगे की बात करेंगे, तीन महीने छः दिन की बात बात करेंगे, ठीक है ना, तब फिर आप देखेंगे कि ये दूसरे चरण में इनका प्रभाव आएगा। दूसरे चरण मतलब उत्तर भाद्रपद नक्षत्र पे इनका प्रभाव जाएगा। देखिए ये जो राशि होती है ना, बहुत बड़ा प्लेस होता है, ये करोड़ों करोड़ किलोमीटर का प्लेस होता है, ये लाखों में नहीं करोड़ों किलोमीटर का प्लेस होता है। अब इस करोड़ों किलोमीटर को आप जब राशि के तीन पार्ट में बांटेंगे तो छोटा छोटा दिखाई देगा, जब उसको नवांश में बांट देंगे तो और छोटा दिखाएगा, फिर भी करोड़ों किलोमीटर का है। तो यहाँ पे चीज़ें ज़्यादा क्लियर होंगी। तो यहाँ पे शनिदेव उत्तर भाद्रपद के प्रथम नवांश में चलेंगे, मतलब सिंह नवांश में चलेंगे, तो यहाँ पे आपको रोग होने की संभावना होगी। क्या होगी? रोग होने की संभावना होगी, क्योंकि सूर्यदेव आपके खष्टम भाव का प्रभाव लेके चलेंगे। तो यहाँ पे आपको अपने रोगों से बचना है, मुकदमेबाजी से बचना है, ऋण से बचना है। यहाँ पे जब तीन माह छः दिन शनि महाराज चल चुकेंगे तब आगे आएगा आपका कन्या। अब यहाँ से आपको थोड़ा रिलैक्स मिलेगा। तो मतलब छः माह बारह दिन के बाद थोड़ा सा शनि रिलैक्स देंगे, क्योंकि जब उत्तर भाद्रपद के द्वितीय चरण में जाएंगे तो कन्या का नवांशा मिलेगा। तो कन्या का नवांश मिलने से आपके व्यापारिक गतिविधि गति पकड़ेगी, व्यापार से लाभ होगा, दोस्तों से लाभ होगा, जीवन साथी से लाभ होगा। वहीं पे शनिदेव जब उत्तर भाद्रपद के तृतीय नक्षत्र पर अपनी दृष्टि डालें, तृतीय चरण पर दृष्टि डालेंगे तो वहाँ पे तुला नवांश मिलेगा। तुला जो है आपके लिए बहुत अच्छा नहीं है। तुला आयु का घर है, अष्टम भाव है। <clears throat> यहाँ आपको गुप्त चीज़ें मिलेंगी। क्या मिलेंगी? गुप्त तरीके से गुप्त चीज़ें प्राप्त होंगी, गुप्त रोग प्राप्त होंगे, गुप्त शत्रु प्राप्त होंगे, गुप्त तरीके से पीड़ाएं आपको दी जाएंगी, ससुराल वालों से भी संबंध खराब होंगे। वहीं उत्तर भाद्रपद के चतुर्थ चरण पर जब शनि की दृष्टि आएगी, क्योंकि शनि धीरे धीरे बढ़ रहे हैं ना, और ऐसा नहीं है कि हम यहाँ पे बैठे हैं तो यहाँ से लेकर जितनी दूर तक है उतनी दूर तक देखेंगे, हम धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे और धीरे धीरे हमारी दृष्टि आगे बढ़ेगी। आप कहीं भी रहते हैं, आपको कहीं जाना होता है तो एक एक स्टेशन पार करते हैं, तो इस चीज़ों का आपको समझना होगा।
जब आप चतुर्थ चरण में चल रहे हैं तो उत्तर भाद्रपद का जो नवांश मिलेगा वो मंगल का नवांश मिलेगा, वृश्चिक नवांश मिलेगा। वृश्चिक वृश्चिक आपका भाग्य का है तो यहाँ शनि आपके भाग्यवर्धक चीजें करें, शनि भाग्य बढ़ाएँगे। देखिए कोई भी पार्ट, कोई भी ग्रह जब चलता है ना तो अपने मूलभूत सिद्धांतों को लेकर चलता है। तो मूलभूत सिद्धांत क्या है? मूलभूत सिद्धांत यह है कि शनि आपके कुंडली में द्वादश के, द्वादश भाव के कारक है, साथ में कामनाओं की पूर्ति के कारक है। तो शनि कामनाओं की पूर्ति भी देंगे, क्योंकि इसके बाद शनि तीस साल बाद आपके जीवन में आएँगे। तो यदि आपके जीवन, आपकी उम्र जो है चालीस साल से ऊपर है तो शनि कामनाओं की पूर्ति कराएँगे। अगर आपकी उम्र बीस, बाईस, चौबीस साल है तो शनि रगड़ देंगे, ठीक है ना। फिर आप तैयार हो जाइए। शनि पाठ पढ़ाने आ रहे हैं। बेसिक रूप से शनि आपकी कुंडली में व्यय के कारक है, मुक्ति के कारक है, तो मुक्त करने आ रहे हैं, आप ऐसा कह सकते हैं, मुक्ति का पाठ पढ़ाने आ रहे हैं। लेकिन एक चीज़ याद रखिएगा, शनि आपके व्यय भाव में है, लेकिन शास्त्रकार ये कहते हैं कि व्ययेश और द्वितीयेश सदैव अपनी दूसरी राशि का ही फल देंगे। अतः यहाँ पे शनि आपके लाभ का ही फल देंगे, लाभ देंगे, लेकिन दौड़ाएँगे तो। तो जैसे यहाँ पे उत्तर भाद्रपद में होंगे तो आपके वृश्चिक नवांशा में जाएँगे, अच्छा रहेगा। रेवती के प्रथम चरण पे जब इनकी दृष्टि होगी तो रेवती के, रेवती मतलब धनदायक नक्षत्र, धनदायक नक्षत्र, तो धनदायक नक्षत्र पे दृष्टि होगी किसकी? लाभ भाव के स्वामी की। तो लाभ भाव धनदायक पे दृष्टि रखेंगे तो धन देने की कोशिश करेंगे। यहाँ पे धनु नवांश मिलेगा और धनु क्या है? आपके कर्मा का नवांश है, तो आपके कर्म में प्रवीणता आएगी, कर्म में आप गति पकड़ेंगे, कर्म में आपकी गति होगी। तीन महीने छह दिन काम आपका स्पीड से चलेगा। उसके बाद ये रेवती नक्षत्र के दूसरे चरण में जाएँगे तो मकर नवांश आएगा। अब शनि की जिम्मेदारी यहाँ पे ज़्यादा बनती है। शनि मकर का फल भी दे रहे हैं और मकर नवांश में भी चल रहे हैं, तो अपने अपने घर को कोई नहीं बिगाड़ता। तो यहाँ पे निश्चित रूप से तीन माह छः दिन आपको बेहतर तरीके से लाभ होगा, बेहतर तरीके से लाभ होगा, कोई संदेह ही नहीं है, ठीक है ना। इसके बाद शनि महाराज कुंभ नवांश में जाएँगे, ये आपके खर्च का है। यहाँ पे शनि बहुत सी चीज़ें आपसे खर्च करवा देंगे, शनि खर्च करवाएँगे जी, कोई डाउट नहीं है कि ना खर्च करवाएं, तो शनि खर्च करवाएँगे। अब यहाँ पे आपको ये समझना होगा, ये देखना होगा कि हम कैसे अपनी चीज़ों को संभाल सकते हैं, बचा सकते हैं। तो शनि क्या है? डिसिप्लिन के कारक है। शनि चाहते हैं कि मूलभूत सिद्धांतों को लेकर आप काम करें, हेरा फेरी ना करें, गरीबों की सेवा करें, जो अनाथ हैं, निराश्रित हैं, पतित हैं, पीड़ित हैं, उनकी सेवा करें। मनसा वाचा कर्मणा, वाणी से मन से किसी को तकलीफ न दें। रेवती नक्षत्र का अंतिम चरण बोलते हैं मुक्ति का नक्षत्र है, रेवती मुक्ति का नक्षत्र है। तो जब शनिदेव रेवती पे दृष्टि होगी, रेवती पे प्रभाव होगा, तो बहुत से लोगों को मुक्ति प्रदान कर देंगे जिनकी उम्र मुक्त के होने के कगार पर है। सबको नहीं करेंगे। शनि को न्याय का ग्रह कहा गया है, तो मतलब जो लोग पक चुके हैं उनको अलग कर दिया जाएगा और उनको ये बताया जाएगा कि आपकी गति क्या होगी। तो यहाँ शनि कुछ लोगों को मुक्त कर देगा, कुछ लोगों को सिखाएगा कैसे आप आगे बढ़ सकते हैं। रेवती के चतुर्थ चरण में पूरा मुक्ति वाला फल मिलेगा। तो देख लीजिए आपकी कुंडली में क्या प्रभाव आ रहा है। इसके बाद एक और खास बात देखिए, ये तो आपके ढाई वर्ष का लेखा जोखा हो गया। ढाई साल आपके शनिदेव महाराज यहाँ पे इस तरह के काम करेंगे। शनि पैरों के कारक हैं। किसके कारक हैं? आपकी कुंडली में पैरों के कारक है। तो पैरों से संबंधित परेशानी आपको आ सकती है, तो अपने पैरों का विशेष ध्यान रखिए, नसों का ध्यान रखिए। पैर का नसें इस समय खिंच सकती हैं, नसें परेशानी में आ सकती हैं, घुटनों में भी दर्द होगा। शनि चलने के कारक है, शनि इसलिए आपको यहाँ पे चलाएंगे, गतिमान आप रहेंगे। तो ये शनि के स्टार्टिंग में जब शनि महाराज गोचर करेंगे तब का फल है। कहाँ पे? कुंभ में ढाई वर्ष का आप कह लें फल मिलेगा। इसके बाद <clears throat> शनि महाराज आपके लगन में गोचर करेंगे। कहाँ करेंगे? लगन में गोचर करेंगे। तो लगन में जब गोचर करेंगे तो देखिए जहाँ पे जो बैठता है ना शनि के साथ एक खास बात यह है कि शनि जिस पार्ट में बैठते हैं उसकी वृद्धि करते हैं, और शनि की जहाँ दृष्टि होती है, शनि की जहाँ दृष्टि होती है शनि वहाँ से हानि कर देते हैं। तो शनि द्वादश में बैठे हैं तो द्वादश में शनि जब उत्तर भाद्र पूर्व भाद्रपद नक्षत्र में चलेंगे तो वृद्धि करेंगे, जब धनिष्ठा में चलेंगे तो कुछ चीज़ों में कमी करेंगे, राहु के शतभिषा नक्षत्र में चलेंगे तो कमी करेंगे। इन छोटी छोटी चीज़ों को अगर आप पकड़ लेंगे तो तनाव से नहीं रहेंगे। लेकिन शनि के <clears throat> स्टार्टिंग के जो ढाई वर्ष हैं वो आपको इसी तरह से फल देंगे। आगे की चर्चा करें या रोक दें, आगे बताएं आपको, क्योंकि साढ़े सात साल का तो लंबा समय निकल जाएगा, ठीक है ना। तो शनि के जो पहले ढाई वर्ष की ढैया आ रही है वो मोटे मोटे स्वरूप में अगर आप पकड़ना चाहें तो सात तरह की चीज़ें शनि प्रदान करेंगे। कितने तरह की? सात तरह की चीज़ें शनि प्रदान करेंगे। जब स्टार्ट करेंगे तो स्टार्टिंग के पहला तीन माह छः दिन आपको मानसिक कष्टों से गुजरना पड़ रहा है, जो आप कष्ट से इस समय गुजर रहे हैं। फिर दूसरे चरण में आएंगे तो शनि आपको रोग देंगे, शनि आपको परेशानियों से गुजारेंगे, देंगे नहीं। ऐसे आपके जो कर्मा है उन कर्मों को शनि सामने ला के प्रकट कर देंगे। तो दूसरे चरण में दूसरे सात पार्टों में बांटिएगा। कितने पार्टों में? सात पार्टों में। तो दूसरे पार्ट में शनि आपको ऋण, रोग, परेशानी से सामना करवाएंगे। तो अपने पहले प्लान करके रखिए कि स्टार्टिंग के तीन माह छः दिन के बाद आपको ऋण, रोग, परेशानी में जाना है।
उसके बाद छः माह बारह दिन के बाद, छः माह बारह दिन के बाद फिर शनि महाराज आपके व्यापार में गति प्रदान करेंगे, क्योंकि बुध नवांश में है, बुध के कन्या नवांश में है, तो ये आपको व्यापारिक गति प्रदान करेंगे। इसके बाद शनि महाराज तुला नवांश में है, तो आपके लिए जो चौथा जाएगा, चौथा चरण मतलब बारह माह अट्ठारह दिन के बाद, ये कष्टप्रद ये कष्टप्रद होगा, ये मृत्यु तुल्य या मृत्यु से सामना करवा सकता है, दुर्घटनाएँ होंगी, सामना होने मतलब दुर्घटनाएँ होंगी। तो आप पहले से प्लान रखिए, अपने रोग प्रतिरोधक क्षमता को डेवलप कर लीजिए। रोग प्रतिरोधक क्षमता को और कितना समय आएगा? तीन माह छः दिन आएगा, तो संभल कर चलिए ना, इतनी क्या जल्दी पड़ी है, आराम से चलिए ना, वाहन संभाल कर चलाइए ना। इसके बाद फिर जो पंद्रह माह चौबीस दिन के बाद, पंद्रह माह चौबीस दिन के बाद शनि महाराज उत्तर भाद्रपद के चतुर्थ चरण का फल देंगे। देखिए दृष्टि कहाँ पड़ रही है, मैं आपको बता रहा हूँ कि शनि महाराज कैसे प्रभाव देंगे। तो शनि मीन पे इनकी दृष्टि है, किस पे दृष्टि है? मीन पे। तो मीन में जो नक्षत्र चल रहे हैं ना, उसके अनुसार फल देंगे, क्योंकि दृष्टि किस पे है, प्रभाव किस पे रहेगा। तो उस नक्षत्र पे आप जाएंगे तो नक्षत्र नवांश पे प्रभाव आप देख रहे हैं, वो मैं आपको डिटेल में बता रहा हूँ। तो यहाँ पे आपके वृश्चिक मतलब भाग्योदय की बात कराएंगे, यहाँ पे आपके संघर्ष के बाद आपका काम बनता हुआ दिखाई दे रहा है। अब इसके बाद आपके बीत गए पंद्रह माह पूरे बीत गए, ठीक है ना, पंद्रह माह सोलह माह बीत गए। सोलह माह के बाद शनि महाराज रेवती नक्षत्र का प्रभाव देंगे। रेवती के प्रथम चरण में देखिए तो धनु मिलेगा। धनु का मतलब आपकी कर्मपथ का विस्तार होगा, काम आपका बनेगा। वहीं पे इसके बाद रेवती के द्वितीय पदा में जब जाएंगे तो मकर नवांशा मिलेगा। मकर क्या है? कामनाओं की पूर्ति का नवांशा है, तो कामनाएं आपकी पूर्ति होंगी। कामनाओं की पूर्ति के बाद शनि करेंगे तीन माह छह दिन। रेवती के जो तृतीय चरण में जब इनका प्रभाव आएगा तो सर्वाधिक परेशानी वाला रेवती का तृतीय चरण, उत्तर भाद्रपद का तृतीय चरण, ये सर्वाधिक प्रभाव। और शनि तृतीय दृष्टि भी बड़ी खतरनाक रखते हैं, ठीक है ना, अलग कर देते हैं, तो ये प्रभाव आएगा। तो यहाँ पे कुंभ आएगा तो कुंभ बहुत चीज़ों को व्यय कर देगा, खर्च कर देगा। वहीं पे रेवती, रेवती का चतुर्थ चरण मीन मतलब मीन नवांशा पे ही आएगा, तो मानसिक तनाव, शारीरिक तनाव मिलेगा। ऐसे शनि महाराज की तृतीय दृष्टि देखिए कहाँ पड़ रही है, जहाँ पे तृतीय दृष्टि पड़ेगी शनि वहाँ से आपको अलग करने की कोशिश करेंगे, ठीक। तो धन भाव पर, कुटुंब भाव पर शनि की तृतीय दृष्टि पड़ रही है, तो वाणी को वाण ना बनाए, वाणी को वीणा बनाए, नहीं परिवार से विच्छेद हो जाएगा, परिवार अलग हो जाएगा। तो वाणी पे अगर कंट्रोल रखे तो शनि आपको कंट्रोल रखेगा, शनि आपको बुरा नहीं देगा। वहीं पे सप्तम दृष्टि शनि महाराज की खष्टम भाव पर होने से शत्रुओं से मुक्ति देंगे, ऋण से मुक्ति देंगे, परेशानियों से मुक्ति देंगे, दुख से मुक्ति देंगे। तो ये भी लाभकारी है। क्या है? आपकी कुंडली में लाभकारी है। दसम दृष्टि भाग्य के घर पर होने से भाग्य में कुछ अड़चने आएंगी, रुकावटें आएंगी, संघर्ष करना पड़ेगा, संघर्ष के बाद भाग्योदय होगा। तो ये ढाई वर्ष सात तरह के फल लेके जा रहा है, सेवन प्रकार के फल मिलेंगे आपको। आगे की चर्चा क्योंकि अभी बता देंगे तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा और अभी आवश्यकता भी नहीं है। तो हम जब कोहरा ज़्यादा होता है ना तो कदम कदम आगे बढ़ते जाते हैं और सामने पथ दिखाई देना शुरू कर देता है। शनि के मंत्रों का जाप करना आपके लिए हितकारी होगा। यदि आपको पता है कि आपकी मीन लगन है तो आप पुखराज पहन सकते हैं, सिर्फ मीन राशि मत पहनिएगा। हो सकता है आपकी आ, तुला लगन हो, मीन राशि हो तो पुखराज नुकसान कर जाएगा। तो अधिक जानकारी के लिए दिए हुए नंबरों पर संपर्क करिए। हमारी टीम आपकी सेवा के लिए तत्पर है। आपके लिए मंगलमय शुभकामना। शनि महाराज आपका बेहतर करें। राधे राधे।